आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। यूपीएससी का पेपर हो गया, बहुत टफ था यार, बहुत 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 ज़्यादा टफ था। कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे वाकई मतलब पेपर मुझे भेजे हैं, वाकई काफ़ी टफ था। कट ऑफ कम जाएगा, इतना आप समझ लीजिए कि अगर आपके 85 से 100 के बीच में भी मार्क्स आ रहे हैं तो आप मेंस की तैयारी शुरू कर सकते हैं। जनरल कैटेगरी के लिए बता रहा हूं। तो और अगर जिनके जिनके नहीं भी पेपर अच्छा हुआ तो परेशान मत होइए, पेपर अपनी जिंदगी से ऊपर मत रखिए। Exam is part of the life, वो आपकी लाइफ नहीं है, आपकी लाइफ बहुत अलग है। मन का हो तो अच्छा, ना हो तो भी अच्छा। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अपने मन का नहीं कर पाए, लेकिन उनके साथ बहुत जबरदस्त चीज हुई, उसमें गांधी जी एक है। और यूपीएससी के एडमिट कार्ड में गांधी जी की तस्वीर थी, 150 इयर्स ऑफ महात्मा गांधी। ठीक है, तो परेशान मत होइए, कुछ ना कुछ जरूर बहुत अच्छा होगा आपके साथ। जिनका पेपर अच्छा नहीं हुआ और जिनका अच्छा हुआ है वो मेंस की तैयारी करें। तो मुझे अगर आपने एग्जाम दिया है यूपीएससी का तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि कैसा एग्जाम गया, कैसा टफ था कि नहीं था, बताइए। तो अर्बन हिस्ट्री के बारे में हम बात करेंगे। अर्बन हिस्ट्री हम देखेंगे। ये दोस्तों आखिरी मॉड्यूल है। मुझे पता है बहुत लोगों का 11 तारीख को IGNOU का एग्जाम है, तो मुझे बहुत सारे बच्चों ने कहा कि सर लास्ट मॉड्यूल जो है वो खत्म कर दीजिए। देखो यार, 12 या 11 तारीख तक मैं कुछ और कामों में बिजी था तो नहीं ला पाया लेक्चर्स, तो वो तो नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि जितने ज्यादा लेक्चर्स हो सके अर्बन हिस्ट्री तक इन 6 दिनों में मैं ले आऊं, है ना। साथ ही साथ एक और चीज बता देता हूं कि ये मॉड्यूल जो है वो इस महीने तक पूरा चलेगा, क्योंकि सबसे बड़ा मॉड्यूल है और ये स्टैटिक रहेगा। तो जो बच्चे अगले साल IGNOU का पेपर देंगे उनके लिए तो खजाना है ही है, और यूनिवर्सिटी का पेपर देंगे। तो फिलहाल हम अर्बन हिस्ट्री के बारे में जानेंगे। अर्बन हिस्ट्री, अर्बन क्या शहर, तो इसका इतिहास क्या है आइए देखते हैं। ट्विटर और इंस्टा दोनों पे मैं आ गया हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए हैं। टेलीग्राम चैनल है हमारा, यहां से आपको pdf मिल जाएगी। pdf क्या लेंगे मैं समझाता ही हूं basically point wise. Urban centre देखो भैया, लोग जो हैं, लोग पहले गांव में रहते थे, पहले तो शहर का कंसेप्ट था ही नहीं। शहर का कंसेप्ट आया जब सिविलाइजेशन बनी, Indus valley civilization. You will be surprised to know Mohenjodaro, Mohenjodaro, Harappa, भैया यहां पे जो शहर थे, मोहनजोदारो जो शहर था हड़प्पा में, इंडस वैली में, वो तो मॉडर्नाइज्ड था। आज के शहर फेल हैं जितनी मॉडर्निटी मोहनजोदारो में थी। तब सिटीज जो है प्री मॉडर्न वर्ल्ड में सिटीज जो है वो आने शुरू हुए। गांव से हम सिटी की तरफ गए, पहले तो गांव में ही थे, पहले तो लोग जंगलों में रहते थे। आप छोड़िए शहर पर कुछ नहीं, पहले तो लोग जंगलों में रहते थे, हंटर हंटरर और गैदरर्स थे।
लेकिन बाद में सिटीज आई, शहर आए। अब जब शहर आए तो डिस्क्रिमिनेशन भी हुआ, हमने वॉयलेंस, क्राइम, एक्सप्लॉइटेशन देखा, सब देखा, गरीब और अमीर में डिस्क्रिमिनेशन हुआ, ये सब कुछ urbanisation से रिलेटेड है। urbanisation क्यों इतना इंपॉर्टेंट है और ये क्यों सबसे बड़ा मॉड्यूल है हिस्ट्री में, आपको पता चल जाएगा। अगर आपने शहरीकरण को समझ लिया तो आप इकोनॉमिक्स, पॉलिटिक्स सबको समझ गए। भाई आप आईएएस क्यों निकालते हैं? आईएएस क्या है? वो एक शहर का ही तो एडमिनिस्ट्रेटर है। अगर मान लीजिए कि शहरी ना होता तो क्या आईएएस होता? नहीं होता। तो urbanisation इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट है, इससे आपको इकोनॉमी के बारे में, पॉलिटिक्स के बारे में, हर एक चीज के बारे में, बिजनेस के बारे में सब कुछ पता चल जाएगा, और इतिहास तो पता चलता ही है। तो हम अपना लेक्चर, ये तो छोटा सा इंट्रोडक्शन था, अब हम आते हैं कि urbanisation होता, Urban Centre होते क्या है। मोहनजोदारो और न्यूयॉर्क, दो शहर, एक न्यूयॉर्क मॉडर्न शहर, बहुत ही मॉडर्न, और मोहनजोदारो बहुत ही पुराना, इंडस वैली सिविलाइजेशन का, आईवीएस, आईवीसी, दो बहुत ही पुराने शहर, येट बहुत ज्यादा सिमिलैरिटीज हैं दोनों में। रूरल सेटलमेंट्स क्या होते हैं? गांव में कम पॉपुलेशन होती है, इतनी ज्यादा सुविधाएं नहीं होती। Urban सेंटर्स में बहुत ज्यादा पॉपुलेशन होगी, लार्ज पॉपुलेशन होगी, हायर पॉपुलेशन होगी, डेंसिटी ज्यादा होगी, सोशल हेट्रोजेनिटी मतलब बहुत सारे तबके के लोग रहेंगे, अलग-अलग कास्ट के लोग रहेंगे, ज्यादा मॉडर्निटी होगी। urbanisation को मॉडर्निटी से बिल्कुल रिलेट करते हैं, अभी मैं बताऊंगा। Religious, artistic, educational, military, political, administrative, social, cultural, industrial, सारी एक्टिविटीज यहां पे होती हैं जो अर्बन शहर होते हैं, मतलब जो अर्बन शहर बोलो, जो अर्बन्स होते हैं। जितने भी डिफरेंट काइंड्स ऑफ स्किल्स हैं आपको यहां पे मिलेगी। क्राफ्ट्समैनशिप, ट्रेडिंग, सब कुछ होता है। They are actually very independent activities, एक दूसरे से रिलेटेड नहीं है जैसा कि गांव में होता है। पावर यहाँ पे इंडिविजुअल्स के पास भी होती है, ग्रुप्स के पास भी होती है, जो पर्टिकुलर एक्टिविटी में बहुत अच्छे होते हैं। मिनिस्टर्स, किंग्स, जनरल्स, प्रीस्ट, आज के जमाने में डीएम, मिनिस्टर्स, एमएलए, ये सब जो हैं, एक शहर को चलाना कैसे है ये देखा जाता है। स्टेट का हिस्सा होता है। स्टेट, सिटी के लिए state is very very important. State से एक देश को मैं बोल रहा हूं, ठीक है। तो every urban centre is characterised by the presence of powerful rich living. समझे? हर Urban Centre में आप देखेंगे कि यहां पे अमीर लोग रहते हैं। अमीर लोगों के बिना शहर चल ही नहीं सकता। पैसे चाहिए आपको। कुछ लोग बहुत ऊपर होते हैं, बहुत बड़े होते हैं, जिनका नाम बहुत बड़ा होता है, वो शहर को चलाते हैं।
लेकिन यहां से ही डिस्क्रिमिनेशन शुरू होता है। आपने अक्सर देखा होगा कि शहर में गरीब जो पूरा दिन भर काम करता है उसको इतनी सुविधाएं नहीं है। रूरल में ऐसा नहीं होता है, गांव में है उसको सुविधाएं, गांव में इक्वल ट्रीटमेंट होता है, कुछ भी कहिए। लेकिन शहर में चीजें बदल जाती है। हालांकि शहर मॉडर्नाइज्ड भी, थिंकिंग वाइज शहर बहुत ज्यादा मॉडर्नाइज्ड होता है। प्राइमरी फंक्शंस क्या होते हैं Urban Centre के, जैसे एडमिनिस्ट्रेशन, रिचुअल सर्विस, ट्रेड, ये सब पुराना है, मैं पुराने के समय की बात कर रहा हूं। तो urban centres are home to rich and poor rulers, ruled buyer, sellers, craftsmen, सब लोग यहां पे रहते हैं। समझ गए? तो पहले तो सब कुछ गांव में ही था, लेकिन बाद में ये सब फैला, शहर बनने शुरू हुए और शहर अलग होता है। ये Urban Centre की इन शॉर्ट डेफिनेशन है। अब हम बात करते हैं कि urbanisation के मेथड्स क्या हैं, इसकी हिस्ट्री, हिस्टोरियोग्राफी क्या रही है। देखो, सबसे पहले तो यह समझो कि Urban Centre में बहुत सारे फंक्शंस परफॉर्म किए जाते हैं, एक टाइम पे बहुत कुछ चल रहा होता है। Urban सेंटर्स की बात करें तो यहाँ पे रूलर, प्रीस्ट, क्राफ्टमैन, ट्रेडर्स, ये सब कुछ प्रेजेंट होते हैं। दे डिपेंड ऑन, अगर पुराने समय की बात करें तो they are dependent on agriculture, agriculture पे डिपेंड, लेकिन आज बिल्कुल सब, मतलब सब कुछ बदल गया है। ट्रेडिशंस होते थे पहले, जो भी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस होता था वो सिटीज में जाता था, शहर गांव से प्रोड्यूस किया जाता था शहरों में भेजा जाता था, है कि नहीं? ऐसे ही आज भी वैसे ऐसे ही होता है, गांव में प्रोड्यूस किया जाता है, शहरों में भेजा जाता है। यही आइडिया जो है वो अभी तक चलता, खैर यही चलेगा ही, आने वाले समय में भी यही चलता रहेगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं। साथ ही साथ पहले ह्यूमन ग्रुप्स जो हैं वो ट्राइब्स में रहते थे, किंगशिप बेस्ड सोसाइटी होती थी। सबसे पहले तो हम क्या, कहाँ रहे, कहीं नहीं रहते थे, हम तो गांव में ऐसे ही घूमते रहते थे, गांव कह रहा हूं, जंगलों पहाड़ों में ऐसे घूमते रहते थे। पहले तो हम पूरा नेचर डिपेंडेंट थे ना, लेकिन बाद में हमने खेती करना सीखा, फिर सोसाइटीज बनी, और ये किंगशिप बेस्ड सोसाइटी सबसे पहली सोसाइटी थी जिसको ट्राइबल सोसाइटी बोला जाता था। इसमें जितने भी मेंबर्स ऑफ द कम्युनिटी थे, they are related to each other. Natural resources यहां पे कलेक्टिव, कलेक्टिवली ओन किए जाते थे, सब लोग को, यानी कि इक्वल रिप्रेजेंटेशन था। जो सोशियोलॉजी की बात करते हैं वो पहले जमाने में एग्जिस्ट करती थी, हर किसी को इक्वल राइट्स थे। लेकिन जैसे जैसे इस किंगशिप सिस्टम को मॉडिफाई किया गया, कुछ परिवारों के पास ज्यादा ताकत आ गई, उनके पास वेल्थ और पावर बहुत ज्यादा रह गई। यहां से ही डिस्क्रिमिनेशन शुरू हुआ, अमीर और अमीर होता गया, गरीब और गरीब, और सिटीज भी इवॉल्व होती गई। पैसे ज्यादा आएंगे तो सिटीज इवॉल्व होंगी। अब ये जब Urban Centre बनेंगे तो जिन लोगों के पास ज्यादा पैसा है, जिन लोगों ने शहर को बनाया है, उनके पास ज्यादा ताकत। अब हम थोड़ा अर्बन हिस्ट्री पे आ जाते हैं। देखो, यहां पे होता था ट्रेड, जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन में पर्शिया से ट्रेड होता था, रिटर्न रिकॉर्ड्स मिलते हैं। हम कैसे हिस्टोरियोग्राफी, हम कैसे हिस्ट्री को पढ़ते हैं, हमको कैसे पता चलता है? मैंने अभी बताया ना कि एक इंटरडिसिप्लिनरी प्रोजेक्ट है। अगर आप अर्बन हिस्ट्री को पढ़ेंगे तो आपको बहुत कुछ मालूम चल जाएगा। भैया दिल्ली सल्तनत एक शहर के ही नाम पे 400 सालों तक रूल चला भारत में ही। शहर इतने इंपॉर्टेंट होते थे, कई बार शहर जो है वो हिस्ट्री को ही डिटरमाइन करते थे। ये यहां पे अलग अलग डिसिप्लिन, इंटरडिसिप्लिनरी, इंटरडिसिप्लिनरी मतलब आप समझते हैं ना, एक सब्जेक्ट दूसरे सब्जेक्ट से रिलेटेड है। कैसे इतिहास इकोनॉमिक्स को जन्म देता है। अगर हम urbanisation पढ़ते हैं तो हमको इतिहास तो पता चलता ही है, हमको पता चलता है जो पहले के ट्रेड होते थे, हमको डिफरेंट डिफरेंट सील्स मिलती हैं, इंस्क्रिप्शंस मिलते हैं, हमको पता चलता है, रिटर्न रिकॉर्ड्स हैं, रिटर्न रिकॉर्ड्स है बाकायदा, जो बोला वो लिखा गया। तो हमको इतिहास तो पता चल ही रहा है, साथ ही साथ इकोनॉमी भी पता चल रही है कि उस समय ट्रेड होता कैसे था, उस समय क्या क्या कंसेप्ट होते थे, पॉलिटिक्स भी पता चलती है urbanisation से। भाई हम कैसे समझ में आता है हमको कि राजा जो है वो दमनकारी होता था, कुछ जगह पे राजाओं ने नरसंहार किए, कुछ जगहों ने राजा में अपना आधिपत्य, वो इसीलिए क्योंकि हमने शहरों को अच्छे से स्टडी किया है। तो अर्बन हिस्ट्री जो है वो इंटरडिसिप्लिनरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, और राइटिंग रिकॉर्ड्स जो है वो बहुत ही ज्यादा इसको बल देते हैं। तो ये समझ गए, ये समझे आप। अब हम थोड़ा सा बात करते हैं मेथड्स की कि urbanisation को स्टडी कैसे किया जाता है। देखो urbanisation को अगर हम इसमें अर्बनिज्म और कंपैरेटिव मेथड्स की हम बात करेंगे। कंपैरेटिव मेथड क्या है? कंपैरेटिव मेथड में हम क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं, एनालाइज करते हैं और सिमिलैरिटीज को एक्सप्लेन करते हैं। ठीक है, यहां पे हम बेसिकली कंपेयर करते हैं डिफरेंट सोसाइटीज, नेशंस और कॉन्टिनेंट्स को कि वहां पे शहर कैसे रहे होंगे। कंपेयर करने से ही तो हमको असली सच्चाई पता लगती है ना, कैसे मतलब किस तरीके से शहर रहे हैं, उनको आपस में कंपेयर करो, आइडेंटिफाई करो, वहां से ही कुछ अच्छा निकलेगा, कंक्लूड कंक्लूसिव निकलेगा। इसमें क्या करते हैं हम, इसमें डेटा सेट्स बनाते हैं, कंपेरेबल डेटा सेट्स बनाते हैं। एक शहर को दूसरे शहर से कंपेयर करो, डेटा सेट्स बनाओ, और उसके बाद हम फंक्शनल इक्विवेलेंस को देखते हैं। तो हमको ज्यादा पता चलता है अर्बनिज्म के बारे में, कैसा हमारा urbanisation था। तो बेसिकली हम यहां पे जो मेथड, जो ये कंपैरेटिव मेथड है, इसका जो एम रहता है ये किसको फोकस, ये इंपेरिकल डेटा कलेक्शन पे फोकस करता है कि कितना ज्यादा डेटा कलेक्ट हो रहा है, सही डेटा कलेक्ट हो रहा है। और यहां से ही हम देखते हैं कि कंटिन्यूअस चेंज आता गया, ब्रेक्स नहीं थे, डिसकंटिन्यूटी नहीं थी, शहर डेवलप हुए तो होते ही रहे, कंटिन्यूटी थी, लॉन्ग प्रोसेस।
This long term continuities have been called structures of everyday life. अब इसमें क्या क्या आ जाता है? Food habits, routine of waking, work, sleep, ये सब आ जाता है। कैसे आप पहनावा आपका कैसा है, everything comes into this method. और इसमें एक और चीज आती है, ये मेथड हमको ये भी बताता है कि रिच और पुअर में डिवाइड कितना था, एक बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है। वेल्थ का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा था, सोशल कल्चरल डिवाइड कैसा था। सोशल कल्चरल आप समझते हैं, चार डिवीजन थे, वर्ण सिस्टम थे, ये भी हमको पता चलता है वर्ण सिस्टम के बारे में। शहरों में जो अमीर होते थे उनको तो सारी सुविधाएं, लेकिन जो गरीब होते थे उनको बाकी थे साफ सफाई के काम और गंदगी को साफ करने का काम निचले तबके के लोगों को दिया जाता था। और ऐसा क्यों है? क्योंकि कुछ परिवार के पास ज्यादा वेल्थ आ गई, ठीक है। तो ये कंपेरेबल, कंपैरेटिव मेथड से हमको पता चला है। ये सब इति-, इतिहास में दर्ज किया गया है। बहुत बड़ी बड़ी सिटीज हैं, बहुत सारी बड़ी, रोम हो गया, कॉन्स्टेंटिनोपोल हो गया, बगदाद हो गया, दिल्ली हो गया, बीजिंग, ये सब पॉलिटिकल कैपिटल्स थे। न्यूयॉर्क हो गया, वो पिछले सौ सालों से बहुत इंपॉर्टेंट शहर रहा है। न्यूयॉर्क को शायद दुनिया के सबसे one of the New York, Tokyo, इन सबको बेहतरीन, दिल्ली, मुंबई, सबको दुनिया के सबसे बेहतरीन शहरों में शुमार किया जाता है, ठीक है। अब हिस्टोरियोग्राफी भी हमको देखने को मिलती है। भाई हिस्टोरियोग्राफी, हिस्ट्री लिखी गई ना, इसके ऊपर भी तो काम चला है। ट्रेड रूट्स डेवलप हुए, कैसे? क्रूसेड्स। भारत में जब वास्को दा गामा आया तब भारत के लिए उसने ट्रेड रूट डेवलप कर दिया। यूरोप में डिक्लाइन हुआ फ्यूडलिज्म का, यहां पे नई फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का उदय होता है। कहने का मतलब यह है कि urbanisation भी एक कंटिन्यूअस प्रोसेस रहा है और इसकी भी हिस्ट्री हमको साफ-साफ देखने को मिलती है। वही चीज है कि यहां पे कुछ पावरफुल प्रोफेशनल ग्रुप्स थे जिनके पास बहुत ज्यादा ताकत होती थी, ऑटोनॉमी देखने को मिलती थी। जैसे राजा और किंग और प्रीस्ट जो है उनके पास बहुत ज्यादा ताकत होती थी, ठीक है। तो ये सब हिस्टोरियोग्राफी में हमको देखने को मिलता है। यही urbanisation मॉडर्निटी से भी रिलेटेड है। अगर आपको मॉडर्निटी को स्टडी करना है तो आप urbanisation को देख लो, है कि नहीं। इंडिविजुअल कितना ज्यादा मॉडर्न हो गया है, जितना बड़ा शहर, जितना डेवलप्ड शहर, उतना ज्यादा मॉडर्निटी। बहुत सारे यूरोप में टाउन हॉल्स बनाए गए थे, गजब के क्लॉक टावर्स बनाए गए हैं। भाई लंदन का क्लॉक टावर तो ऐतिहासिक है। तो ये क्या, this town hall symbolised the shift of power from traditional institution to democratically elected town council. समझ गए? तो urbanisation और मॉडर्निटी साथ साथ चलते हैं और इसी से हम कल्चरल, कल्चर को भी स्टडी करते हैं। कल्चरल टर्म का मतलब क्या है कि कल्चर को स्टडी करो। बड़ी बड़ी थ्योरीज, बहुत बड़े बड़े एक्सप्लेनेशन हम नहीं देखते हैं, हम वहां की लोकेलिटीज को, वहां के कल्चर को, शहर के कल्चर को स्टडी करते हैं। और शहर के कल्चर से हमको इतिहास भी तो पता चलता है।
तो जो माइक्रो माइक्रो सम, मतलब समझते हैं छोटा micro history of localities, gender, sexuality, caste, ये छोटे छोटे इतिहास, एक कास्ट का क्या इतिहास रहा है, ये स्टडी करो बाकायदा एज अ होल। तो urbanisation को, अर्बन हिस्ट्रीज को एज अ कल्चरल टर्म भी देखा जा सकता है। तो अगर हम अर्बन हिस्ट्री की बात करें तो ये ज्योग्राफी हो गया, सोशियोलॉजी हो गया, भाई ज्योग्राफी भी तो इससे एक सब्जेक्ट निकलेगा, हिस्ट्री हो गया, इन सबको दिखाता है। इसीलिए urban history is very very important. तो ये एक इंट्रोडक्टरी लेक्चर था और आगे आने वाले समय में हम urbanisation को पूरा खोलेंगे और आपको इतना मजा आएगा। हम देखेंगे भारत में urbanisation कैसा था, भारत में शहरों को कैसे बनाया, मुगल्स जब शहर बनाते थे शहरों का एडमिनिस्ट्रेशन कैसे करते थे, उसके बाद जो ब्रिटिशर थे वो कैसे करते थे, हमारे राजा महाराजा कैसे करते थे, और केस स्टडी भी करेंगे, मुंबई की केस स्टडी करेंगे, मुंबई का शहर कैसा है, क्यों मुंबई जब भी पानी बरसता है तो डूब जाता है, पटना शहर कैसा है, लखनऊ कैसा है, सब कुछ हम देखने वाले, बहुत मजा आने वाला है। ये बेस्ट मॉड्यूल है, इसीलिए थोड़ा सा बड़ा भी है, कॉम्प्लिकेटेड भी है, लेकिन मैं पढ़ाऊंगा तो आसान है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.